Hi guys welcome to MyOnlineCA मेरा नाम है देव। सो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि टैक्स कैलकुलेटर आपको कैसे यूज़ करना होता है। अभी देखिए मार्च आने वाला है और अगर आप 22-23 के लिए टैक्स प्लानिंग करना चाहते हैं या फिर असेसमेंट या 23-24 के लिए टैक्स प्लानिंग करना चाहते हैं तो ये जानना ज़रूरी है कि कहाँ कहाँ पे आप टैक्स बचा सकते हैं और इसके लिए ये इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है कि कितना आपका इस साल टैक्स बनने वाला है। तो देखिए मैं आपको ऑफिशियल कैलकुलेटर के थ्रू स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे समझाने वाला हूँ। साथ में गाइस बताना चाहूंगा, अगर आप टैक्स एक्सपर्ट के थ्रू अपनी टैक्स प्लानिंग करना चाहते हैं, टैक्स बचाना चाहते हैं, बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर टैक्स कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, इसके लिंक में मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो देखिएगा टैक्स को कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या करना है, आपको ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आना है और ये डायरेक्ट लिंक मैं आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो देखिए यहाँ पे आपको दो टाइप के कैलकुलेटर मिलते हैं, एक मिलता है सिंपली विदाउट लॉगिन वाला कैलकुलेटर और एक मिलता है simply with in login calculator. तो देखिएगा जो विदाउट लॉगिन वाला कैलकुलेटर है यहाँ पे आपको बेसिक और एडवांस कैलकुलेटर मिलेगा, लेकिन यहाँ पे ना प्रॉब्लम पता है क्या है कि यहाँ पे ना ज़्यादा डिटेल आपको नहीं मिलने वाले। जैसे अगर मैं सैलरी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको standard deduction, L T A, H R A सब कुछ घटाने के बाद में सिंपली आपको अपना जो सैलरी का इनकम होता है वो डालना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा डिटेल नहीं मिलेगी। इससे बेटर क्या है, मैं आपको रिकमेंड करूंगा यहाँ पे सिंपली आप अपना अकाउंट बना लो। अकाउंट बना हुआ है अच्छी बात है, सिंपली आप यहाँ पे एक बार लॉगिन कर लो। देखिएगा इस लॉगिन करने के बाद में जब आप अपनी होम स्क्रीन के ऊपर आएंगे ना तो यहाँ पे आपको इनकम एंड टैक्स एस्टिमेट के नाम से एक यहाँ पे टूल मिल जाने वाला है। तो इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। सो देखिए यहाँ पे आपको सारी चीजें मिल जाएगी जो एडवांस लेवल की चीजें होती है। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे आप बेसिक इन्फॉर्मेशन में देखेंगे तो असेसमेंट ईयर यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे 23 और 24 सेलेक्ट कर लिया। टैक्स पेयर कैटेगरी के अंदर हम लोगों ने इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लिया, रेसिडेंट सेलेक्ट कर लिया, फिर आपकी जो भी एज होगी वो हमने सेलेक्ट कर ली। ड्यू डेट आपको सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, अपने आप ये 31 जुलाई 2023 डाल देगा और actual submission of the date return ये अपने आप डाल देगा। उसके बाद में गाइस हमारा मेन कॉलम आता है इनकम डिटेल का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी हमारे पांचों हेड्स होते हैं basically salary, house property, capital gains, business and profession और अदर सोर्सेज, ये पांचों के पांचों यहाँ पे दिए हुए हैं। तो अच्छी बात है, चाहे आप I T R 1 file कर रहे हो, 2 फाइल कर रहे हो, 3, 4, कोई सा भी फॉर्म फाइल क्यों ना कर रहे हो, सबके अंदर आप अपना इजीली एक ही स्क्रीन के ऊपर अपना टैक्स कैलकुलेट कर सकते हो। तो देखिए गाइस अगर मैं सैलरी की बात करूं तो यहाँ पे आपको एक कॉलम मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको पहले क्या करना है, सो गाइस सबसे पहले यहाँ पे आपको अपनी ग्रॉस सैलरी डालनी पड़ेगी। ग्रॉस सैलरी सिंपली अगर आपका फॉर्म 16 इश्यू हो चुका है तो वहां पे आप चेकआउट कर सकते हैं, या आप क्या कर सकते हैं अपने सिंपली कंपनी की पोर्टल के ऊपर लॉगिन कर लिए और वहां पे आपको अपनी सैलरी स्लिप्स वगैरह मिल जाएगी। तो सिंपली आपकी जो भी ग्रॉस सैलरी है उसका अमाउंट यहाँ पे आप सिंपली एंटर कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस जो नेक्स्ट कॉलम आता है हमारा एग्जेम्पशन क्लेम अंडर सेक्शन 10 आता है, जिसके अंदर नॉर्मली बेसिकली आपका H R A, L T A जैसी चीजें आती है। तो अगर आपको ये चीजें मिलती है तो सिंपली उसके अलाउंसेस वगैरह आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। इसके बाद में गाइस नीचे आपको दो डिडक्शंस और मिलती है। तो नॉर्मली एक एंटरटेनमेंट अलाउंसेस होता है, एक प्रोफेशनल टैक्स होता है और एक स्टैंडर्ड डिडक्शंस होती है। तो देखिए गाइस यहाँ पे सिंपली जो स्टैंडर्ड डिडक्शन होती है वो सिंपली आपको हमेशा जो है हर साल जो है 50,000 रुपए तक यहाँ पे मिल जाती है। इसके अलावा गाइस अगर आपका प्रोफेशनल टैक्स कटता है तो जैसे कुछ स्टेट होते हैं जैसे महाराष्ट्र हो गया, बैंगलोर वगैरह, मतलब कर्नाटका साइड वगैरह हो गया, तो 1200 से 2400 रुपये तक का आपका प्रोफेशनल टैक्स कटता है। अगर वो कटता है तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं अपने प्रोफेशनल टैक्स वाले कॉलम के अंदर। और जो एंटरटेनमेंट अलाउंसेस होता है वो बहुत ही कम केस के अंदर देखने को मिलता है। इसके अलावा गाइस हमारा जो नेक्स्ट कॉलम है वो हाउस प्रॉपर्टी का होता है। तो अगर लेट सपोज अगर आपने होम लोन वगैरह ले रखा है तो सिंपली इस साल आपने जितनी भी ईएमआई पे की है उसमें जो इंटरेस्ट का बेसिकली जो प्रोपोर्शनेट होता है उसका दो लाख रुपए तक का आपको यहाँ पे इस कॉलम के अंदर डिडक्शन मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपने प्रॉपर्टी रेंट पे ले रखी है तो जितना भी रेंट आपको रिसीव होता है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके अगेंस्ट में प्रॉपर्टी टैक्स का आप यहाँ पे डिडक्शन वगैरह ले सकते हैं, तो ये ऑटोमेटिकली उसके ऊपर टैक्स वगैरह कैलकुलेट कर लेगा। उसके बाद में गाइस जो नेक्स्ट कॉलम है वो है कैपिटल गेन का। तो देखिए अगर आप इक्विटी म्यूचुअल फंड्स या इक्विटी अगर आपने स्टॉक्स वगैरह सेल आउट किए इस साल और अगर आपने शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कमा रखा है तो 111 ए के अंदर क्वार्टरली वाइज ब्रेकअप वाइज आपको वो डिटेल्स देनी पड़ेगी। और इस डिटेल्स को निकालने के लिए सिंपली आप अपना जो भी डीमैट अकाउंट होगा, जैसे जीरोधा हो गया, ग्रो हो गया, वहाँ पे रिपोर्ट वाले सेक्शन के अंदर जाइए, वहाँ पे आपको टैक्स पीएनएल मिल जाएगा। तो सिंपली जो क्वार्टरली वाइज जो यहाँ पे आप अपना डेटा वगैरह फिलअप कर सकते हैं कि किस क्वार्टर के अंदर कितना आपने यहाँ पे प्रॉफिट कमाया है। ऐसे ही गाइस अगर लेट सपोज अगर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है तो यहाँ पे आपको आपको जो है 112 ए का कॉलम में मिल जाएगा, जहाँ पे आपको एक लाख रुपए के डिडक्शन वगैरह अलाउ रहती है और उसके बियॉन्ड आपको बेसिकली यहाँ पे टैक्स वगैरह पे करना पड़ता है। तो जितना भी आपका quarterly basically long term capital gain बन रहा होगा वो सिंपली आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा इस नेक्स्ट कॉलम जो हमारा है बिजनेस एंड प्रोफेशन का, और यहाँ पे आपको 44 एडी, 44 एडीए दोनों मिल जाएंगे। तो अगर आप एक बिजनेस चला रहे हैं सिंपली तो अपना जो भी टर्नओवर है वो यहाँ पे आप सिंपली डाल सकते हैं और उसका मिनिमम आपको 8% का वगैरह प्रॉफिट वगैरह दिखाना पड़ता है। ऐसे ही गाइस अगर आप एक प्रोफेशन के अंदर है तो अपना जो भी ग्रॉस रिसिप्ट है उसका मिनिमम आपको 50% का प्रॉफिट दिखाना पड़ता है। तो सिंपली अपनी वो इनकम यहाँ पे आप डाल सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी कोई अदर इनकम है बिजनेस एंड प्रोफेशन से तो वो भी आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट हमारा जो कॉलम आता है वो अदर सोर्सेज का आता है, जिसके अंदर मेनली आपका सेविंग अकाउंट से जो इंटरेस्ट आता है वो आता है। तो अपना सेविंग अकाउंट चेक कर लीजिए, वहां से जितना भी इंटरेस्ट आपको रिसीव हुआ है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने एफडी वगैरह करा रखी है तो वो आप यहाँ पे बेसिकली डाल सकते हैं सेकंड वाले कॉलम के अंदर। और अगर आपने कोई बॉन्ड्स वगैरह ले रखे हैं, सिक्योरिटीज के ऊपर आपको इंटरेस्ट मिलता है तो वो चीजें आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके अलावा गाइस आपकी विनिंग फ्रॉम द लॉटरी है, क्रॉस पजल से या ड्रीम इलेवन जैसी ऐप से अगर विनिंग वगैरह अमाउंट अगर वगैरह आपको रिसीव हुई है तो वो चीजें भी अभी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर आपको कोई कमीशन वगैरह रिसीव हुआ है, कोई ब्रोकरेज वगैरह रिसीव हुई है, तो कोई भी अदर इनकम वगैरह भी है तो वो चीजें भी आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस जो नेक्स्ट हमारा कॉलम आता है वो डिडक्शन का कॉलम आता है और यहाँ पे आपको सारी डिडक्शन दिख जाने वाली है। अगर एटीसी में अगर आपका LIC, PPF, NSC, repayment of housing loan है, आपका प्रिंसिपल अमाउंट है, तो यहाँ पे आपको डेढ़ लाख रुपए की बेसिकली यहाँ पे डिडक्शन देखने को मिल जाती है, तो वो अमाउंट यहाँ पे आप क्लेम कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका पेंशन फंड है, अगर आपने एनपीएस के अंदर पचास हजार रुपये इन्वेस्ट कर रखे हैं स्पेशली, तो यहाँ पे आपको एडिशनल फिफ्टी थाउजेंड की डिडक्शन वगैरह मिल जाएगी।
A T C C D one B के अंदर स्पेशली। और अगर आपके एम्प्लॉयर ने भी यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूट वगैरह कर रखा है तो वो चीज़ें भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे एटी डी मिल जाएगा, जहाँ पे आपका मेडिकल इंश्योरेंस का जो प्रीमियम होता है उसका अगर आपको डिडक्शन वगैरह मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपके प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप्स है तो पाँच हज़ार रुपये का वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। प्लस अगर पेरेंट्स वगैरह का भी अगर वो senior citizen है तो पचास हज़ार रुपये तक का मेडिकल एक्सपेंडिचर और आपको मेडिकल इंश्योरेंस दोनों चीज़ें यहाँ पे मिल जाती है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे एटीजी का कॉलम आ जाता है। अगर आपने कहीं पे डोनेशन वगैरह कर रखी है तो उसकी डोनेशन की जो अमाउंट है बेसिकली जो जितनी भी डिडक्शन है आपको यहाँ पे अवेल हो सकती है। सिंपली उसकी रिसिप्ट चेक कीजिए, वहाँ पे लिखा हुआ होता है, तो वो अमाउंट यहाँ पे आप डाल सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर आपने हायर एजुकेशन के लिए लोन वगैरह ले रखा है तो उसका जो इंटरेस्ट का अमाउंट है उसके ऊपर आपको अनलिमिटेड यहाँ पे डिडक्शन मिल जाएगी। इसके अलावा गाइस नॉर्मली आपका जो सेविंग अकाउंट होता है उसके ऊपर जो इंटरेस्ट होता है उसके ऊपर दस हज़ार रुपये तक का बेसिकली आपको डिडक्शन मिल जाता है। और गाइस जो senior citizen है स्पेशली उनके लिए एटी डबल टी बी के अंदर बेसिकली जो है आपको जो है पचास हज़ार रुपये तक की एफडी के ऊपर इंटरेस्ट होता है या जो सेविंग अकाउंट के ऊपर इंटरेस्ट होता है उसके ऊपर डिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन ये कॉलम केवल उन्हीं के लिए अनेबल होगा जो बेसिकली ऊपर जो है यहाँ पे senior citizen सेलेक्ट होंगे। इसके अलावा गाइस अगर आपकी कोई भी अदर डिडक्शन है तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं और इसको यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो। और यहाँ पे ऐड डिडक्शन यहाँ पे बहुत सारे आपको जो है कॉलम्स वगैरह मिल जाएंगे जहाँ पे आप इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस जो लास्ट कॉलम है वो आपको टैक्स डिटेल्स का मिलेगा। तो अगर आपका कोई टीडीएस वगैरह कटा हुआ है तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे फैच कर लेगा। अगर फैच नहीं करता है तो आप व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक कीजिए और सिंपली आप अपना अमाउंट जो है वगैरह यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर आपने कोई एडवांस टैक्स वगैरह पेमेंट कर रखी है तो यहाँ पे भी आप प्रोवाइड डिटेल्स वगैरह कर सकते हैं कि कब आपने पेमेंट किया और कितना आपने पेमेंट किया है, तो वो चीजें आप डाल सकते हैं। और लास्ट में गाइस सिंपली आपको एस्टिमेट टैक्स के ऊपर क्लिक करना है। सो देख सकते हैं गाइस यहाँ पे अच्छी बात क्या है, ये as per the old tax regime और as per the new tax regime दोनों तरीके से आपको जो है पूरे ढंग से यहाँ पे एक्सप्लेन कर देगा कि आपकी इतनी इतनी इनकम है और आपने इस तरीके से यहाँ पे जो हम लोगों ने यहाँ पे टैक्स कैलकुलेट कर रखा है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने जो सैलरी दिखाई थी यहाँ पे स्टैंडर्ड डिडक्शन आपको मिल गया था, यहाँ पे आपको नहीं मिला था, तो इसलिए न्यू टैक्स रिजीम में पूरे आठ लाख रुपए यहाँ पे दिखाया गया है। फिर नीचे आप लोगों ने पच्चीस हजार रुपये डिडक्शन ली थी, वो यहाँ पे आपको नहीं मिली है, तो यहाँ पे आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलती है न्यू टैक्स रिजीम में स्पेशली। तो यहाँ पे आप टैक्स वगैरह जो है लास्ट में जाके कैलकुलेट कर सकते हैं कि न्यू के अंदर मेरा अड़तालीस हजार पाँच सौ रुपये का टैक्स बन रहा है और ओल्ड के अंदर उनतीस हजार तीन सौ अस्सी रुपये का टैक्स बन रहा है। साथ में गाइस अगर आपको कोई भी इंटरेस्ट वगैरह भी लगता है एडवांस टैक्स के ऊपर तो वो चीज भी यहाँ पे आपको दिखा देगा। तो इजीली आप जो है मार्च के पहले अपना एडवांस टैक्स भरकर जो है इस इंटरेस्ट को यहाँ पे इजीली कम कर सकते हैं। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। प्लस अगर आपको टैक्स एक्सपर्ट के थ्रू कंसल्टेंसी चाहिए तो लिंक आपको सिंपली मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you guys, thank you very much.